तो यहां से यार काफी दिनों से नोट 6 Pro के लिए रिकस्ट आ रही थे कि कोई रोम पे वीडियो बनाओ या गूगल कैमरा हमको बताओ कौन सा बेस्ट है तो मैंने रोम पे वीडियो आपके लिए बना दिया था जिसमें मैंने Pixel Experience Plus वाला रोम आपको दिखाया है जिसमें काफी अच्छी तरीके से वो वर्क करता है और काफी स्मूध रोम आपको देखने को मिलता है लेकिन आज की वीडियो मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ एक बेस्ट Google कैमरा हमारे Redmi Note 6 Pro के लिए और यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ उसको MIUI के उपर आपके पास कोई भी MIUI वर्जिन हो आप उसको यूज कर सकते हो काफी अच्छे से आपके Note 6 Pro में यह वर्क करेगा फिलाल के लिए तो मैं MIUI का EU जो स्टेबल वर्जिन आता है 10.3.5 का इसको यूज कर रहा हूँ जिसका मैंने रिव्यू भी आलरी कर चुका हूँ जो काफी अच्छा यहां पर रहता है डेली ड्राइवर के लिए आपके लिए काफी अच्छा यहां पर यह रोम हो जाएगा जिसमें एड्स वग्यरा कुछ भी नहीं आते हैं और बहुत ही स्मूध यहां पर आपके लिए वर्क करता है यहां पर मैं आपको Google Camera दिखा देता अगर सब्सक्राइब नहीं किया नीचे रेट केलर का बटन मिलेगा प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और पीछे दूब जादा हो रही है इसलिए पीछे जादा वाइट इस बैग्राउंड आपको देखने को मिल रहा है और बताना यार यह वाला अच्छा लगता ह है कि यार मैंने कल पर सब्सक्राइब करने के लिए आपको यहां पर अपने फोन के अंदर एक चीज़ फ्लेश करनी पड़ती है ती डिवर्पी के थ्रू और उसको कैसे अनेबल करना है तो उसका मैंने अल्रेडी वीडियो बना रखा है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रि में गूगल कैमरा वर्क करने लगेगा यहां पर नोट 7 से जितने फोन आ रहे हैं सब में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है इसमें कुछ सेटिंग्स भी आपको चेंज करनी होगी उस सब में आपको बता दूंगा तो इसके लिए सबसे पहले आपको डाउनलोड कर करना हैं इसको लिंक मेंने डिस्क्रिप्शन माली डाउनलोड कर लो अपने फोन में इस एपी को सेव यहां पर नहीं है सिमपल इंस्टाल कर दो तो आपका इसी तरीख से पहले ही run करने लगेगा जो कि काफी smoothly आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और ये camera में आपको सब नए तरीके के function इसके अंदर मिलते हैं जो कि Google camera में आपको देखने को मिलने चाहिए तो आपको यहाँ पे सबसे पहले दिखा दूँ तो आप देख पाऊगे कि night mode आपका यहाँ पे left की तरफ यहाँ पे shift हो गया है आप simply left में swipe करोगे आपका night mode यहाँ पे enable हो जाएगा उसी के बराबर में आपको portrait mode भी इसी में देखने को मिल जाता है और यहाँ पे video आपको right side में देखने को मिलता है तो left right यहाँ पे change हो गया है and again more के option में जाएंगे तो आपको और भी कई सारे option देखने को मिल जाएंगे जैसे कि है पेरोनोमा, lens blur, photo spare, photo boot, slow motion, time lapse, lens and settings का तो यहाँ पे आपको इसमें काफी सारे option देखने को मिल जाते हैं photo boot आप यहाँ पे कर सकते हो अपनी pics को click कर सकते हो और आप में जो भी best आती है आप उनको save करके रख सकते हो तो इसका भी option आपको इस photo boot के अंदर मिलता है और सब चीज वह करते हो मिल जाता है यह चीज आपको देखने को मिल दी है जैसे कि मैं अगर आपको यहाँ पे slow motion दिखाओं तो देख सकते हो यह भी काफी अची तरीके से आपको slow motion पूरा work करता हो मिलता है आप record भी कर सकते हो तो मैं यहाँ पे record करके आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ and recording हो गई है और आपको यहाँ पे play करके दिखा दूँ तो आप यहाँ पे play भी देख पाओगे कि play हो रही है कि नहीं तो यहाँ पे open करते हैं तो meet video recorder तो देख सकते हो इस slow motion की video recording की आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है काफी अच्छे से यहाँ पे आपको यह slow motion भी देखने को मिल जाता है जोगी काफी smoothly आपको work करती हुई मिल जाएगी बिना किसी दिक्कत के तो यह चीज भी आपको इसके अंदर अनेवल देखने को मिल जाता है तो यह सब option आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है और उसके लावा आपको यहाँ पे दिखा दूँ करके पॉस करके देखना नहीं पड़ेगा ज्यादा कुछ सेटिंग नहीं है सबसे पहले तो आपको यहाँ पर लेवरेरी में इसमें काई भी सारे option देखने को मिलते हैं आपको सेलेक्ट करना है सबसे नीचे वाला कस्टम लेवरेरी सेब्ट विटार सेब्टार जैडे वी थरी आप इसको यहाँ पर सेलेट कर लो उसके बाद आपको simply नीचे जाना है और आपको सेचुरेशन में यहाँ पर सेचुरेशन को सेलेक्ट करना है 1.5 बैक केमरा के लिए शेडव आपको 1.8 सेलेक्ट करनी है और आपका इजली काम पूरा हो जाएगा यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ कुछ फोटो मैंने इसी से क्लिक करी है क्या मस्त फोटो निकल गया यह मैंने फोन से कीची है किती मस्त आपको यहाँ पर यह फोटो देखने को मलती है इसको मैं लेंड्सकेप में करके आपको दिखाता हूँ जो मैंने लेंड्सकेप मे काफी अची है तो यह चीज आप देख सकते हो फुल टू क्वाइल्टी में देखने को मलती है यहां पर मैं सेल्फी भी दिखा दू तो अभी क्लिक करी हुई सेल्फी देख सकते हो खूब डिटेल आपको उसके अंदर सेल्फी देखने को मलती है जो की काफी अची चीज है य तो यह चीज आपको Google Camera के अंदर ही देखने को मिलता है, Stock Camera के अंदर नहीं देखने को मिलता है, तो इससे अच्छा यहाँ पर आपको और कुछ भी नहीं मिलेगा, फिलाल के लिए तो Best Working Google Camera और Note 6 Pro के लिए यह आपको देखने को मिल जाता है, तो अगर आपको इंस्टाल करना है, लिंक देखने को डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड करो, इंस्टाल करो और यूज कर लो अपने फोन के अंदर, यहाँ पर HDR वगेरा और मोशन वगेरा सब चीज आपको देखने को मिल जाता है, तो बिना किसी दिक्कत के अही आपको बेस्ट मलता है, तो फिर्हाल के लिए तो इस वीडियो में तही, वीडियो बसन अचे तो प्लीज लाइक कर देना, शेर कर देना, अपमें दौस्टों के साथ और चैल को सब्सक्राब निहीं किया तो प्लीज कर देना साहे साथ गंटे के भी आइकन को दबा देना फिलाल के लिए तो इस वीडियो में तहीं मिलता होने वीडियो में तब तक लिए टेक केर बाई